हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे भुने चने या तो फुटाने, जो मराठी में बोलते हैं फुटाने, हिंदी में भुने चने बोलते हैं, जो कि रोड साइड के ठेले में मिलते हैं। और हम उतना ही फूला हुआ और उतना ही खास्ता बहुत ही सॉफ्ट भुने चने बनाएंगे। और बनाना बहुत ही आसान है, बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही आसान है। दो तीन बात याद रखना है बस। चलिए देख लेते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ चने लिया है। ये देखिए, पहली बात तो ये है चने को बहुत अच्छा से पुष्ट होना चाहिए। ये देखिए चने कितने गोल गोल से दिखते हैं। और मैं आपको दूसरे भी चने ला के दिखाती हूँ कि ये देखिए अपने खेत के चने हैं तो थोड़ा ख़राब भी आते हैं और अच्छे भी आते हैं, तो मैंने चुन चुन कर अच्छे वाले लिया है। आप बाज़ार से ख़रीदेंगे तो अच्छे वाले ख़रीदिए, मतलब कि देख कर ख़रीदिए कि अच्छे से पुष्ट हुए हैं कि नहीं, और ज़्यादा छोटा-छोटा बिल्कुल चिप्सा हुआ ऐसा मत ख़रीदिए। देखिए दोनों में कितना फ़र्क है। तो ऐसे ही अच्छे वाले चने लेना चाहिए, तभी आपके चने जो है अच्छे से फूलेंगे। और एक बात है कि जब आप चने को भूनते हैं उससे पहले एक से डेढ़ घंटे के लिए धूप दिखा लीजिए, उससे क्या होगा, आपके फुटाने बहुत ही अच्छे से फूलेंगे। चलिए अभी कढ़ाई की ओर चलते हैं। मैंने कढ़ाई में नमक लिया है। जी हाँ, ये नमक ही है। मैंने बहुत बार इसको यूज़ किया है और यूज़ करने की वजह से ये जल जल कर बिल्कुल ब्राउन कलर का हो चुका है। हर बार मैं यूज़ करती हूँ और फिर ठंडा करके एक डब्बे में भर के रख देती हूँ। फिर से जब ज़रूरत पड़ती है तो ऐसे ही फुटाना या तो और कुछ भूनना हो तो उसी काम में मैं यूज़ करती हूँ। अभी चेक करने के लिए एक चना मैं डाल रही हूँ। अभी तक नमक अच्छा गर्म नहीं है तो ऐसे मैं चलाती रहूँगी। जब ये चना जो है थोड़ा सा फट जाएगा तब हमें समझना है कि नमक अच्छा सा गर्म हो चुका है। ये देखिए चना हल्का सा फट चुका है। जब हमने चना डाला था तब नमक अच्छा गर्म नहीं था, इसीलिए ये अच्छे से फूला नहीं है। लेकिन अभी ये नमक बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी हम इस चने को निकाल लेंगे और मुट्ठ भर चना इसमें डाल देंगे, मतलब मुट्ठी भर चना डाल देंगे। अभी हमें हीट को रखना है मीडियम टू हाई पर। हीट को कम मत कीजिएगा, मीडियम टू हाई पर हीट को रखेंगे और लगातार चलाते हुए चनों को भून लेंगे। चलाना है लगातार ताकि चना कहीं भी जले ना और हर तरफ हर एक चना अच्छे से फूल जाए। देखिए चना फूटना शुरू हो चुका है। देखिए धीरे धीरे करके एक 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 चना करके ऐसे करके फटने लगेंगे और दिखने में ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। लेकिन थोड़ा सा संभाल के रहिएगा क्योंकि नमक कभी-कभी छिड़कता है, तो नमक छिड़क कर कभी हमारे ऊपर ना आए, इसलिए थोड़ा सा संभाल के रहना है। देखिए चने, सारे चने अच्छे से फूल चुका है और अच्छे से फट चुके हैं।
जब हमें लगे कि सारे चने फट चुके हैं तभी हम इनको निकाल लेंगे। ऐसे करके एक झारा लेंगे और नमक को निकाल के ऐसे चनों को उठा के ले लेंगे। आप देख सकते हैं कैसे हर एक चना अच्छे से फूल चुका है। और आप भी अगर ये दो ही बात याद रखेंगे तो आपका भी ऐसा ही बनेगा। सिर्फ अच्छे चने लीजिए और थोड़ा सा धूप दिखा लीजिए, ये दो ही सीक्रेट है और कुछ भी नहीं है। इसी तरह मैं और थोड़ा सा भूनकर दिखाऊंगी आपको। चना ज़्यादा मत लीजिएगा, ज़्यादा अगर लेंगे तो कुछ ज़्यादा फूल जाएंगे और कुछ कड़क रह जाएंगे तो वैसा अच्छा नहीं रहेगा। थोड़ा थोड़ा करके चने लीजिए और भून लीजिए, लगातार चलाते हुए भूनिए। हर एक चना अच्छे से फूलेगा और बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। देखिए चने फूलने लगे हैं और फटने लगे हैं। जब हमें समझ आएगा कि सारे चने फूल चुके हैं और फट चुके हैं तभी हम इनको निकाल के ले लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कि सारे चने अच्छे से भून चुके हैं, अच्छे से फूल कर तैयार हो चुके हैं। अभी हम इनको निकाल लेंगे। नमक को अच्छे से निकालना है ताकि इसके अंदर नमक रह ना जाए। ऐसा ही करके बाकी सारे चने भी हम भून लेंगे। आप देख सकते हैं दोस्तों कि हर एक चना कितने अच्छे से फूला है और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके भी ऐसे ही बनेंगे। सिर्फ दो ही बातों का ध्यान रखिएगा कि अच्छे चने ले और धूप दिखा कर ले। ज़रूर ट्राई करें रेसिपी और ट्राई करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। चलिए दोस्तों, आज के लिए यहाँ तक ही। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहे, स्वस्थ रहे और खाते रहे। Bye bye.